मैं सीधे रुख कर लेती हूँ ग्वालियर गुना पर, मध्य प्रदेश की सीट पर सबकी निगाह टिकी हुई थी। ग्वालियर के सांसद महोदय हमारे साथ हैं, अपना परिचय दें, कैसे जीते, क्या जीते, कौन सा मुद्दा रहा और बड़ा कमाल कर दिया मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी के लिए भारतीय जनता ने।
मैं भारत सिंह कुशवाहा ऐसे क्षेत्र से आता हूँ कि जहाँ से श्रद्धेय राजमाता सिंधिया जी भी सांसद रही ग्वालियर से, श्रद्धेय पंडित अटल बिहारी वाजपेयी जी भी ग्वालियर से सांसद रहे और भारत सरकार के पूर्व कृषि मंत्री आदरणीय नरेंद्र सिंह तोमर जी भी वहाँ से सांसद रहे और ग्वालियर तानसेन जी की जन्मभूमि है। ग्वालियर जिला एक ऐसा जिला है, अंतर्राष्ट्रीय पहचान ग्वालियर रखता है।
बिल्कुल।
वहाँ से मुझे सांसद बनने का सौभाग्य प्राप्त हुआ है।
तीन बड़े काम क्या करवाने जा रहे हैं आप सांसद बनने के बाद ग्वालियर?
निश्चित रूप से पहली प्राथमिकता मेरी ये रहेगी कि जो काम हमारी सरकार के, हमारे पूर्व के सांसद जी के जो काम अधूरे हैं, उन कामों को प्राथमिकता पर पूरा कराना और साथ ही साथ ग्वालियर महानगर के लिए स्थायी पेयजल की व्यवस्था का समाधान करना, चंबल से पानी ग्वालियर लाना मेरी पहली प्राथमिकता में रहेगा। और रोड की कनेक्टिविटी के मामले में हम आगरा को सीधा ग्वालियर से जोड़ेंगे। तीसरा, कृषि आधारित छोटे-छोटे उद्योग स्थापित कराने का पूरा प्रयास करेंगे, जिससे हमारे किसान परिवार के युवाओं को भी ठीक प्रकार से रोजगार मिल सके और उनकी एक आय भी दुगनी हो सके, इसके लिए प्रयास करेंगे।
ठीक है, ये बड़ी बातें आपकी ओर से गिराई जा रही हैं जो कामकाज आप करेंगे। अब मैं आ जाती हूँ, आपने कहा कि माननीय अटल बिहारी वाजपेयी भी उस क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करते रहे और अभी जो बीजेपी की हालत है, हालाँकि मध्य प्रदेश में आप लोगों ने कमाल कर दिया, लेकिन Delhi की गद्दी में 240 के आसपास रुक गई और फिर एनडीए के सहारे अपनी सरकार पांच साल चलानी होगी। अटल जी की वो कविता है कि बाधाएं आती हैं आए घिरे प्रलय की घोर घटाएं, कदम मिलाकर चलना होगा, उसकी आखिरी लाइन में बता दूं तो कदम मिलाकर एनडीए के साथ चलने के लिए क्या है तैयारी भारतीय जनता पार्टी के सांसदों की?
निश्चित रूप से मुझे प्रसन्नता है इस बात की, जिस तरह से एनडीए का गठबंधन है वो आज का गठबंधन नहीं है, बहुत पहले से हमारे दल जो साथी रहे, निश्चित रूप से गठबंधन और पार्टनरशिप जहाँ होती है तहाँ विचारों का तालमेल आदान प्रदान ठीक होता है। तो हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री आदरणीय मोदी जी जिस तरह से देश को आगे ले जाने का काम कर रहे हैं, प्रगति की ओर, तरक्की की ओर, हमारे एनडीए के साथी सभी पूर्ण सहयोग देकर उनके साथ में और हमेशा मैं ऐसा कह सकता हूँ कि प्रधानमंत्री जी ने जब देश का दिल काम से जीता है तो एनडीए के साथियों का भी दिल उन्होंने जीता है और निश्चित रूप से ये सरकार बहुत मजबूत सरकार रहेगी और देश को इस पांच साल में एक नई और पहचान मिलेगी।
मजबूती बता रहे हैं, मध्य प्रदेश की तरह मजबूती रहेगी क्या Delhi में?
राष्ट्रवाद से लेकर हिंदुत्व की प्रयोगशाला अगर उत्तर प्रदेश है तो मध्य प्रदेश उसका बहुत बड़ा गवाह है। और ये माना जा रहा है कि जो दलित आरक्षण के मुद्दे पर यूपी में छिटके वो यहाँ पर टिके रहे और शायद इसीलिए, हालाँकि अभी एनालिसिस जीत का होना है। बहुत धन्यवाद सांसद जी आपका, बहुत धन्यवाद।
Thank you.
लेकिन अब और एक ऐसे राज्य में जाते हैं जहाँ पर क्लीन स्वीप उत्तराखंड में किया है। तीसरी बार के सांसद अजय टामरा जी हमारे साथ हैं अल्मोड़ा से। उत्तराखंड वाले झोली भरते हैं पीएम की हमेशा, वजह और आपके तीन काम क्या करेंगे?
जी बहुत धन्यवाद। आपके माध्यम से सभी आपके इस कार्यशाला में सभी सांसदों का बहुत अभिनंदन है और आपके माध्यम से देख रहे सभी दर्शकों का भी बहुत धन्यवाद। मेरा संसदीय क्षेत्र, मैं अल्मोड़ा से हूँ, अजय टमटा। तो मेरे संसदीय क्षेत्र में चार जिले हैं, चौदह विधानसभाएं हैं, नेपाल और भारत, चाइना, चौदह विधानसभाएं हैं, पूरा हिल कॉन्स्टिट्यूंसी है और नेपाल, चाइना, तिब्बत का बॉर्डर एरिया है।
चौदह विधानसभा है।
आ, मेरी लोकसभा क्षेत्र चूंकि लगातार मैं चौथी बार चुनाव लड़ा हूँ, तीन बार लगातार जीत के माननीय प्रधानमंत्री जी के मार्गदर्शन में आया हूँ।
अच्छा, क्या करते हैं आप लोग ऐसा कि तीसरी बार टिकट मिल जाता है? बीजेपी में कई लोगों का टिकट कटता है आजकल।
<laughs> चूंकि ये सब अपने साथी हैं, संसद में पाँच साल साथी रहेंगे और हम हम इन सब के साथ शेयर करेंगे कैसे आगे आप अपने कार्यों को बढ़ाएं।
कुछ अलग जो करते हो बाकियों को टिप्स दीजिए ताकि उनको। अच्छा, अभी नहीं बताएँगे सांसद जी।
नहीं नहीं, अब क्योंकि आपके इस समय में उपयोग नहीं हो पाएगा, वो बाद में बताएंगे, बैठने वाले हैं।
ठीक ठीक।
मगर मेरा जो संसदीय क्षेत्र आप सबके भी ध्यान में, क्योंकि मैं उत्तराखंड राज्य से हूं, तो उत्तराखंड राज्य को अटल बिहारी भारतीय जनता पार्टी के मार्गदर्शन में मिला है और पूरे का पूरा हिल एरिया का ये राज्य है और मेरी कॉन्स्टिट्यूंसी हंड्रेड परसेंट हिल है। और चूंकि माननीय प्रधानमंत्री जी का प्यार और उनके द्वारा दिए गए विकास कार्य, मेरी कॉन्स्टिट्यूंसी में एक ही दिन में चार कार्यक्रम माननीय प्रधानमंत्री जी ने किए। आपके ध्यान में होगा कि आदि कैलाश, जो कैलाश मानसरोवर जाने के लिए हमको बाहर जाना पड़ता था, आदि कैलाश जो नया डेस्टिनेशन है, बहुत पुरानी हम लोग की मान्यता है, वहाँ तक सड़क पहुँचाना, जौलिंगकोंग तक माननीय प्रधानमंत्री जी का स्वयं आगमन होना, अंतिम गांव गुंजी तक भी गाड़ी का पहुंचना, भारत के लिपुलेख दर्रे तक, जहां से फिर हमको तकलाकोट जाना पड़ेगा चाइना में, वहां तक रोड का नेटवर्क पहुंचाना, ऑल वेदर रोड की कनेक्टिविटी करना, चार धाम की रोडों का हमने जिस प्रकार से प्रधानमंत्री जी ने इंटरेस्ट देकर के काम किया है, आप सबके लिए भी जो देवभूमि है, पूरे देश दुनिया के लोग आते हैं, केदारनाथ, बद्रीनाथ, वैसी आज आदि कैलाश भी आ रहे हैं। मैं आपको भी अभिनंदन करता हूं कि आप भी आदि कैलाश जागेश्वर धाम आइए और बहुत आपको अच्छा भी लगेगा। और
गढ़वाल जाकर मैंने बलूनी जी का पूरा क्षेत्र कवर किया था, उनकी भी सीट बहुत लंबी चौड़ी है, मतलब केदारनाथ से लेकर नीचे तक
जी जी हाँ जी हाँ बहुत बढ़िया। मेरी भी कॉन्स्टिट्यूंसी आप आइए, मेरी भी बहुत बड़ी है।
हाँ,
हमारे यहाँ पांच लोकसभा क्षेत्र हैं, सभी लोग <laughs> तो इसलिए कभी मैं कहता हूं कि कभी-कभी हम बाहर की दूसरे क्षेत्रों में जाते हैं तो हमको लगता है कि ये तो बहुत आसान लोकसभा क्षेत्र है।
अच्छा, पहाड़ी इलाकों में तो लेकिन कैंपेनिंग में और मुश्किल होती होगी आपको, बाकी जगह तो फिर भी गाड़ी थोड़ी भगा देंगे। जी,
अगर हमारे लोकसभा क्षेत्र में अगर आदमी घूमे तो बहुत सारी कठिनाइयाँ। मैं आपके इस पॉइंट पर आता हूँ जो आप बता रहे हैं कि कैसे आप काम कर रहे हैं। तो हमने अपना ये किया है कि पूरा ऑल वेदर का नेटवर्क दिया है। पिछले दस सालों के अंदर पहली बार संसदीय क्षेत्र को हमने रेल नेटवर्क से जोड़ा है, पहली बार एयर कनेक्टिविटी से जोड़ा है। पिथौरागढ़ जो अंतिम जिला है उस जिले तक हमने रनवे को बनाया है, एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया की क्लियरेंस कराई, हमने उसमें प्लेन चलाना प्रारंभ किया। अब Delhi से भी हम जल्दी से जल्दी प्लेन चलाने का विचार कर रहे हैं। हम A T R forty two चलाएंगे आप सबके लिए, क्योंकि मुझे रिवर्स पलायन की तरफ जाना है, क्योंकि हमारे पहाड़ खाली हो रहे हैं। आप देखते भी हैं कि बहुत सारे लोग बहुत बहुत नहीं, अभी हमारा बहुत अभी अब इस बीच इस बीच हमने जो एयर कनेक्टिविटी की है, रोड की अच्छी चौड़ाकरण किया है, और आने वाले समय में मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि हमारी जितनी भी स्टेट सेक्टर की रोड हैं और जितनी भी हमारी एनएच की रोड है, उनको हमको सबको डबल लेन करना है और रेल नेटवर्क को अंदर तक ले जाना है।
घोस्ट विलेजेस हैं वहां पर, ऐसे गांव जो कि बिल्कुल सन्नाटा है, लोग छोड़ के चले गए, वो बड़ा इशू है वहां।
आई मीन हिल एरिया के अंदर, यानी कि बागेश्वर तक कनेक्ट करना है, रामनगर चौखुटिया गैरसैंण जो हमारी राजधानी है उसको कनेक्ट करना है, गढ़वाल के जो हमारा टूरिज्म सेक्टर है उसको कुमाऊं के मानसखंड से जोड़ना है। उसके लिए हम लोग सब मुख्यमंत्री जी, हम लोग माननीय प्रधानमंत्री जी स्वयं इस पर चर्चा कर रहे हैं कि आने वाले समय के अंदर अल्मोड़ा संसदीय क्षेत्र, पिथौरागढ़, बागेश्वर, चंपावत चारों जिले पूरे देश भर के लिए, सबके लिए टूरिज्म के लिए बहुत अच्छे हो, आपके लिए इजी अप्रोच हो, और आप लोग आए, देवभूमि में आइए, सुंदर आनंद लीजिए, भगवान के दर्शन कीजिए और आप अपना आप सबका भविष्य बनाइए।
देवभूमि अनूठी जगह है क्योंकि वहां पर आप आनंद कर सकते हैं दर्शन का भी, और
और थोड़ी सी व्यवस्था,
दर्शन
उसके साथ वाटर स्पोर्ट्स को भी कई जगहों पे बहुत प्रमोट किया जा रहा है, तो उस पर ध्यान, पर्यटन।
हाँ, लेकिन हाल ही में हमने देखा है अभी जो लोग दर्शन करने के लिए जा रहे हैं कितनी लंबी लंबी कतारें गाड़ियों के, उसको भी दुरुस्त किए जाने का काम उम्मीद है सांसद महोदय आगे करेंगे। अब मैं बहुत धन्यवाद आपका।
जी धन्यवाद।